कि हैं आप सब्सक्राइबर्स का और हमारे चैनल पर आने वाले नए वीवर्स का और आज हम लोग जो डिसकस करने वाले बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है तो यह है लॉरेंस ट्रांसफर्मेशन एक्वेशन आज हम लोग सीखेंगे इसके बेसिक्स और इनकी इक्वेशन को ड्राइब करेंगे तो आईए देखते हैं कैसे इसको किया जाता है तो यहां पर ध्यान दखना है कि लॉरेंस ट्रां कमेंट बॉक्स के नीचे जो आपका डिस्कृप्शन दिया रहाएगा या कमेंट बॉक्स में भी देख सकते हैं लिंक आपको मिल जाएंगे उन लिंक के थुरू आप जाएंगे और देख सकते हैं गैलियन की टॉपिक को तो इसके लिए कुछ कंसिट्रेशन से सबसे पहले जो हम कंसीट्रेशन गैलेल में लेते हैं वही यहाँ पर भी लिये घ्स अगर आपको कंफीर रने कंसिट्रेशन में तो वह मैं लिग दे रहाँ आप इसको कौ peekकर कर सकते हैं इसके daily जो कंसिट्रेशन से वह में लीग दे हैं मिदा कंसिट्रेशन साह S सबसके पहला consideration जो हमने लिया हुआ है S S हमने क्या लिया हुआ है यह है rest frame rest frame means it is not a moving frame the velocity for this frame will be 0 again we have considered S dash S dash को हमने लिया हुआ है या रखेंगे moving frame we can say this frame is in motion with velocity V तो यहां पर हम लिख देते हैं कि यह V velocity से move कर रहा है और एक और consideration कि कहां को move कर रहा है along X axis तो this is the consideration basically S and S dash similarly O and O dash these are the two observers O and O dash two observers respectively we can say O is S and O dash for S dash reference frame तो यह हमारे consideration से हैं और साथ में आप लिख भी सकते हैं कि यह जो distance यहां पो दिखाए गई है कि O dash observer means S dash frame the move करता है तो आफ्टर ताइम T पोजिशन आप दिस O dash is V T तो V T क्या है वो चलीगी दूरी है जब यह माल लेते हैं कि O dash यहीं पर था और यहां से V velocity से चलना सुरू कि आप T time तक चला तो इकनी दूर पहुंचिया है V T की दूरी तक पहुंच गया है यह सारी बात हैं डेटेल में गैलियन की थियोरी में डिसकस कर चुके हैं और यहां से हमने गैलियन की कुछ equations निखा ली थी लेकिन गैलियन की थियोरी क्योंकि फेल हो गई थी उसमें light की speed को constant नहीं माना गया थ बट जब माइकलसन मोरले का experiment हुआ उसके result आए तो वहां से Einstein ने दो postulates दिये थे जिसको में already discuss भी कर चुके हैं इन postulate के बिहाब पर ही इन postulate को सही माना विया और लॉरें ने इसी postulate को follow करते हुए यह चार नई questions दी थी जो आज हम लोग drive करने जा रहे हैं तो हमेसे कि most of the student जब हम लोग copy check करते हैं एक्जाम की तो देखते हैं कि बच्चे सबसे जादा mistake जो करते हैं कि उसमें दो equations नहीं लिखते हैं y-dash और z-dash को आप निकाल के छोड़के आ जाते हैं यह पूरा ध्यान में देना है आपको की चार equations है transformation की वह चारों equations आपको लिखनी होंगी तो कैसे इनको निकालेंगी यही हम लोग आज देख रहे हैं डिटेल में तो इसके लिए एक special constellation और भी है जो मैंने यहां लेख भी दिया है आप देख सकते हैं according to Lorentz transformation equation because these are the new transformation equations in compared to Galilean so he said the measurement in x direction made in frame s must be linearly proportional to that made in s-dash frame जो Lorentz scientist यह नहीं यह खाओं का सोचनी का तरीका थोड़ा सा अलग था जब नहीं कहा कि अगर light constant रहनी है या हम कहें कि Einstein के positive column जब सही माना तो उनने कहा कि Galion की theory में थोड़ा सा बतलाव आना चाहिए वो बतलाव उनने कहा कि यह है कि ठीक है हम माल लेते हैं कि Galion की question सही है Galion का derivation या conservation बिल्कुल सही है बट उसमें change होना चाहिए कि जो transformation होगा वो directly proportional की जगह है वो सब्सक्राइब का उनने कंसर्ट यहां पर time है तो प्लीज इसको जरूर दिया करें तो गैलियन की जो equations थी वही से ही इसको drive करते हैं तो गैलियन ने जो equation दी थी अब हम लिख सकते हैं जो वहने भी यहां पर consideration लिखा था उसी के नीचे में यह कर रहा हूं तो एक्स बैस एक्वल टू गैलियन ने कहा था एक्स माइनस वी टी यह बहुत जरूरी है ध्यान देना गैलियन ने कहा था यह question और अभी अपने कहा कि लॉरेंड ने इसी बात को सोचा condition अभी भी यही सर रही एक्स राइस की value देते एक्स डैस की जो value है यहां से यहां तक की यह क्या है यहां पर पीप कोई event point है इस event point तक की दूरी यह x है अगर मैं x मैंसे इतनी distance को subtract कर दू तो वो value क्या बसती है x वही चीर यहां पर रिखी हुई है लेकिन इस में ध्यान क्या देना है यहां पर एक proportionality constant भी आना चाहिए और उन्होंने इस equation को थोड़ा सा modify कर दिया और उन्होंने कहा कि ठीक है यह condition विल्कुल सही लेकिन उन्होंने कहा कि यहां पर एक constant के आना चाहिए और यह constant उन्होंने क्यूं कहा आना चाहिए क्यूंकि उन्होंने यह माना था कि instant के postulate सही है वो वर्क करेंगे तो अगर speed slow होगी तो उन्होंने का k की value 1 हो जाएगी अगर light के speed के terms में और equation वही हो जाएगी जैसे की गलिन की theory कहती तो इनकी questions देखते हैं कि क्या यह है तो similarly x के respect में अगर बात करें यह equation क्या हो जाएग क्यों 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 लेते हैं क्योंकि माना जाता है कि यह अगर जब वह जा रहा है इस डारेक्शन देखते हैं तो उसको लगेगा कि वह रुका हुआ है उससे दूर जाड़ा है यह वाला अप्जर्वर यह frame तो उसका यह appearance नेगेटिव appearance होता है यादि कि उसको लगता है कि जो velocity direction x था उसको लगेगा वह minus x की तरफ जा रहा है frame s इस वज़े से यह minus v को यहाँ पर लेते हैं जिसका आइस्टीन के अगर पॉस्ट्रेट आपको नहीं मालूम है तो इस derivation को करना थोड़ा सथा ठाप पड़ता है क्योंकि बिना इस्टीन के पॉस्ट्रेट का यूज करें इन derivation को नहीं किया जा सकता तो अगर आपने पुराना वीडियो वालना देखा हो तो प्रीज उसको द इसको नाम दिया गया था और यहां से हम कह सकते हैं मैं लिग भी देता हूं प्रिंसिपल और एक्यूवेलेंस जिसके अपॉर्डिंग यह बताया गया था कि जितने भी फिजिक्स के लौ हैं और फिजिक्स लौस आर वैलिड एंड शेम फॉर और इनर्टियो अर्टिक्स ल फ्रेम और रिफ्रेंस या रिफ्रेंस तो यह भ्यान रखना है आपको कि जो पहरा लोग है यह जब एक्जाम में अगर डेशन करना है लौंग क्यूस्टन में लौर्ण जाया हुआ है और आपके पास टाइम है तो आप इसको डेफिनिशन को भी वहां लिख देंगे तो य श्रॉछिस प्रिंस्पॉरण टो जो में और भाएई अगया है इसट्रेंटी है में रहें करने जाया हैhe इसलिए वहां पर एक के आना चाहिए बस इतना हमने नया मांग लिया फिर हमने यह कहा कि आइस्टीन के पहले पॉस्टिट का यूज करके लॉरें ने अब क्या थोरी गई उन्हें कहा कि क्योंकि सारे फिरिक्स के लोग एक जैसे होते हैं तो जो एकस डैस की वैल्यू है वो एकस में सटिस्फाइ करने चाहिए तो यहां पर लिख देते हैं कि वैल्यूओ अफे एकस डैस Q2 में एकक्रेशन वन से यह पूर्स कर देते हैं तो यह वैल्यू हो जाएगी एकस इक्वोल टू के ब्रेकेट चेंज कर देते हैं एक्स डैस के लिए पूरी वेल्य हो जाएगी कि एक्स माइनस वी टी और अंदर है अल्रेडी वी टी डैस तो ये क्वेशन अब आए पास नई क्वेशन आगी ये कहां से आई ये क्वेशन ये आई है आय Index के फर्स्ट पॉस्च बहुत करके गिर्स करें यह इसमें क्यों रख पाया हम क्योंकि फिजिक्स के लोग सभी इनेसर्ट इनर्स्ट्राइब में एक जैसे होते हैं एसा इफक इदर कि आद़ हुआ होगा वैसा इदर ही होगा ये माहन करके यहां पर इसको रख दिया गया है यह जो हम कर रहे हैं मोस्ट आप दी वीडियो अगर आप सर्च करेंगे तो आपको इतना आसान लेंग्विज में सायदी कहीं दूलने से मिलेगा तो प्लीज इसको लास्तर देखे और एक स्पेशल चीज है कि लास्त में हम लोग एक में दीजेगा चलिए तो मैं इसको आने बढ़ाता हूं तो यहां पर यह जो हमने एक क्वेशन दिखी है हमारा एम क्या रही है यादट रहे है यह को क्योंकि ऑब्जेक्ट को भूलना नहीं हमारा एम चल रहा है कि हम एक्स डैस वाई डैस जडैस और टैस यह चार हम निकाल रहे है या सौल कर रहे है तो यहां से हमें वैल्यू मिल जाएगी एक्स डैस के तंस में तो इसको फ्रुदा से सौल करते हैं तो एक्स डैस हमारेडी मिल चुकी है के के तंस में अब हम निकालेंगे वाई डैस और जडैस तो वाई डैस और जडैस या लगना है क् कि no motion along the y axis and along the z axis so y dash and z dash will be constant but t dash is not constant Lorenz ने ये माना था क्योंकि time जो है Galilean ने माना था सेम रहता है इन्होंने कहाता कि time vary कर सकता है speed पर depend करेगा अगर बहुत high speed है light के terms में speed है time वहाँ पर जो clock होगी वो slow motion में आएगी तो कैसे इसको उन्होंने verify कि उसी को निकालते हैं यहां से हम t dash की value को निकालेंगे तो इसके लिए में इसको x upon k कर देता हूं तो यह अंदर बचेगा multiply कर देते हैं k x minus k v t plus v t dash बहुत simple step हमने किया है कि हमने इस bracket को open कर दिया यह हम करके आगे काम यहां पर हमारा objective है अब t dash को निकालना x dash हमाई मिल चुका है y dash और z dash हम औरली बता चुके हैं last में इसको लिखेंगे equations को अब रहे गया है t dash को निकालना t dash की value तो t dash की value के लिए v t dash है साथ में तो इसको एक तरफ कर लेते हैं तो यह हो जाएगा v t dash equal to x upon k minus k x minus k v t तो यह equation हमें मिल गए है इन equation को मैं खुड़ा side में लिख देता हूं ताकि हमें ध्यान रहे कि हम क्या करने जाते हैं तो equation 1 है हमारे पास जो यहां पर है side में लिख देता हूं x dash equal to k x minus v t कि इसकी हमें आगी जरद पढ़ने वाली है और जो equation आप हमारे पास निकलेगी इसको t dash की वह हम यहां लिख देंगे तो देखिए आप यहां पर इसमें t dash हमें चाहिए तो b को हम यहां से हटा करते हैं तो यह हो जाएगा t dash equal to x upon kv minus kx upon v और minus minus का यह हो जाएगा plus kv t क्योंकि यह धर shift अब नहीं किया है तो v t equal to यह हो जाएगी value plus kt तो यह क्योंकि आप यहां से समझ लिए शर्षे कि हमें निकालना था यहां को v t dash को एक तरफ रखना था हमें इस सब को दोनों को इधर पहुंचा दिया तो x y k अब्रेटी हमारा positive है तो kx minus में आ जाएगा और v साथ कहां से आ गया और यह minus में टर्म था जम इधर जाएगा तो यह क्या बन जाएगा प्लस का टर्म बनेगा इस दर्म पर प्लस का sign ले दिया है तो यह question हमारे पास आ चुकी है अब क्योंकि t-स हमें करने प्रस इसको easy कर लेता है k हमें कही जगे दिखाई दे रहा है तो k की value को हम इस तरीके से लिखते है kt मैं पहले लिख देता हूं minus k x upon v अगर मैं common लेगा तो यह पुरा टर्म बन जाएगा 1 जा रखना है और यह पुरा टर्म आप क्या बनेगा माइनस में जाएगा और 1 upon k square बचा यहां से हम देख सकते हैं x upon v पहले से था k नहीं था ऊपर है तो k नीचे बनके बन गया k square तो यह हमारे पास जो equation आई है इसको हम कहेंगे equation number 3 दो equation हम already मिताल चुके थे एक x की एक x की आगए यह रिकल के आगए t dash की तो इस equation को ही मैं side बर लिख लेता हूं क्यूंकि यह हमें आगे use करनी है kt minus kx upon v और bracket में आ जाएगा 1 minus 1 upon k square और इस equation का number है equation 3 तो यह दो equation आतो चुकी है x dash भी मिली गया t dash भी मिली गया y dash भी जैंडर बर problem अब क्या है problem है कि we don't know the value of k constant k को क्या नहीं को हमने कहा था कि 1 रख लेंगे तो कैसे वह 1 बनेगा velocity को क्योंकि depend करेगा तो उसकी value को निकालना अगला step रहेगा और इसको निकालने के लिए लारें ने जिस पॉस्ट्रेट का यूज किया था वो था Einstein का second post rate तो यहां तक equation 3 तक Einstein का पहला पॉस्ट्रेट यूज करके हमने derivation को कर दिया है तो अगला step रिखेते हैं heading रहेगी हमारी using Einstein's second post rate तो Einstein का second post rate क्या है लिख देते हैं यहां पर using second post rate तो यह ध्यान रखना है कि second post rate के according इसको बोला गया था second post rate को consistency of speed of light दूसरा जो हम यह पॉस्ट्रेट यूज कर रहे हैं यह क्यों यूज कर रहे हैं हम के की value को निकालने के लिए याद रखना है हमी साथ Lawrence transformation equations को आप तीन step में बाढ़ सकते हैं पहला step जिसमें हमें गेलियन में के लगाना है दूसरा step post rate फस्ट यूज कर रहे हैं सेकेंड पॉस्ट्रेट का यूज तो consistency of speed of light के recording इन्होंने बताया था कि हर inertial frame से जब भी कोई observer ओडायस कोई भी observer होगा अगर वो sunlight की जो speed है उसको major करेगा तो वो हमीसा constant रहेगी तो इसी का use करते हैं इन्होंने थोड़ा सा concept को कैसे लिया तो यहाँ पर इन्होंने इस तरीके का कुछ consideration दिया जिसको हम बना लेते हैं फिर से तो यह हुझा गए हाँ पर मान लेते हैं y तो यह जाएगा y dash z तो यह जाएगा z dash x और x dash इसी को x मान लेते हैं और यह हमारा x dash उन्होंने माना कि एक point P है जो event point था तो sun light की speed क्योंकि constant होती है तो उन्होंने ice stream की इस portrait का use करते हैं इसको किया और यह क्यों कर रहा है k की value को निगालने के तो उन्होंने पहा कि o और o dash जो observe रहे हैं यहाँ से एक torch laser light कह सकते हैं जाए अच्छा रहेगा एक flash of light torch light कहले हैं यहां से हमने एक laser light incident करी इस point तक अब यह जो distance है इस frame के reference का हम कह लेते हैं कि वो distance कितने होगी x और यह x की distance क्योंकि देखे हम जालता है distance का formula always it is equal to the velocity into time तो velocity होती है v into t बड़ यहाँ पर velocity light है तो light की velocity होगी c और यह formula बन जाएगा ct similarly जब हम कहेंगे कि यहां से o dash से light को भेजा गया जब flash डाला गया यहां से laser light भेजी गई कि o dash से o dash जो की motion वाला frame है और इस point से वो भेज रहा है तो वहां से भी measurement आया वो है x dash तो o dash को क्या distance वो दिखाए दी x dash दिखाए दी लेकिन उसने का कि इसकी value क्या होनी चाहिए c constant रहना चाहिए i-steam के postulate की वजह से जबकि गया लेन अगर यहीं पर यूज करते हम तो c की value को हम बदल देते इसी के वह फेल भी हुआ था तो c t dash t और t dash यहां पर यार रखना है कि according to lawrence theory time हमेशा बदल जाता है depend करता है वो speed पर तो यह दो यह formula हम देख रहा है या दो distance जो है तो तो जितना में यहां पर भी बोला है उसका आप language में भी लिख सकते हैं considerations तो मैं तो शॉर्ट में लिख देता हूं तो ऐसा लिख देते हैं when to light beams flashes according to figure तो बहुत ज़्यादा अगर theory आप नहीं लिखना चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा आसान सी चीज़ है कि आप simplest way में figure बना दीज़े और लिख दीज़े कि according to figure तो according to figure में यहां सब देख सकते हैं कि x बदाबर क्या है ct और x dash बदाबर क्या है ct dash तो इन दोरों value को हमें put करना है अब या रखना बैस्ट है put these values in equation 1 and equation number 2 x और x dash की value का रखना होता है वहाप मैंने equation 2 लिखे नहीं है बड़ लिख लें है आपर अपर भी तो from equation 1 from equation 1 याने कि वह equation तो x dash की value कितनी है ct dash तो यह हो जाएगी ct dash equal to k और यह सारा या रखना हम कारूप्यू कर रहे है k की value को निकालने के लिए तो k बड़ाबर x is further ct minus vt यह हमारी equation बनी और similarly जब हम equation 2 पर इसकी value को रखेंगे तो यह equation 2 जो थी हमारी क्या थी वह देता हमें आपर में तो वह equation बनती है हमारी x equal to k x dash plus vt dash तो इस equation को जाब रखते है तो x की value क्या बना है ct k constant रहेगा अंदर होगा x dash तो यह रहेगा ct dash और plus का vt dash तो k की value को निकालने के लिए यहां पलिक देते हैं और next to find the value of constant k यह important step है जिसको आपको या रखना है इसको चाहिए को नाम देते भी चलते है equation 4 और equation 5 इन दोनों equations को हम आपस में multiply करेंगे इसलिए multiply करेंगे ताकि k की value हमें मिल जाए तो मैं multiply कर देता हूं यहां मिटा देता हूं तो हमारा aim जो है आप k की value को निकालना है जब k की value आ जाएगी तो उन value को हम equation 1 और equation 3 में रख देंगे तो यहां पर k की value के लिए इसको multiply करेंगे तो यह बनेगा c square t इसकोर हो जाएगा यह t- है यह t- है तो यह हो जाएगा t-t- इसलिलरली जब इदर आरचस को आरचस से एरचस को एरचस से multiply करेंगे तो k की value हो जाएगी k square और इदर देखें तो t-t common है तो t अगर common लेंगे दर आरचस को निकालना तो यहां से हम देख सकते हैं कि step हमें मिल रहा है कि यह value t- को cut कर रही है t- की value t- को cut कर रही है यह दोनों के दोनों टर्म कैसे हैं multiply के तमस्ट में लिखे में इसलिए हम इसको आसामी से आरचस अरचस से cut कर सकते हैं तो जो remaining चीजें लिब देते हैं क्या बचा तो k square equal to क्योंकि k निकालना है तो इसको एक तरफ कर दिया तो यह बनेगा c square upon तो here you have to remember that there is a formula formation a minus b into a plus b a minus b into a plus b always it is c square minus v square के terms में a square minus b square यह formula होता है यहां से हम c को अगर हम common लें तो इसको लिखा जा सकता है one minus b square upon c square तो c से c cancel कर देते हैं तो finally हमारे पास जो value आई है अब हम इसको list लेते हैं k की value क्या बनेगी तो यहां से हम कह सकते देखो अगर हम one upon k square कहें तो यह बन जाती value one minus v square upon c square यह value भी हमें आगे चाहिए यूज करने के लिए जहां पर हम देख सकते हैं one upon k square हमें equation 3 में use करना है और k की value हमें निकाल गी है तो यह हो जाएगा k equal to इसी equation से one upon अंडरूड में हो जाएगा time इंदर अंडरूड लेंगे तो square है k ही बचेगा यह हो जाएगा one minus v square upon c square तो यह दो फॉर्मूले बन रहा है हमारे कह सकते हैं finally जो k की value थी वह में मिल रही है इसको नाम दे देते हैं question number six तो question three तक निकाल गिया था four five यहां पर में लेखी थी question six यह finally आ गई है बल्कि इसको भी कोई नाम देना चाहां तो question seven तो these six and seven values are the values for the equation one and three अब हमारा जो aim था aim हमारा क्या चल रहा है याद रखना है x of dash y dash z dash t dash को निकालना तो इन equations को निकाल हम चुके थे बड़ यहां पर k क्योंकि constant आ रहा था उस k की value को हमें निकालना था वह भी हमने निकाल लिए k की value जो एक constant है अभी याद रखना है कि यह जो v velocity है यह भी constant है c velocity constant है तो जब अगर हम कहीं पर inverse transformation questions लिखेंगे इस से अगले इस मैं बताओं आपको कि कैसे लॉरेंज की inverse equation लिखते हैं तो इस v को हम यहां पर minus v नहीं लिखते हैं क्योंकि यह कैसा है constant है यह पूरा बड़ पूरा constant है तो आई इसको हम values को put करते हैं और लॉरेंज की चार questions को final कर लिखते हैं तो सबसे पहले हम T dash की value को अगर हम जब निकालें तो लिखेंगे तो put values from 6 and 7 into 1 and 3 6 और 7 की values को कहां रचने equation 1 और 3 में put कर देते हैं जिसकी जबब जहां पर है वहां हम इसको रच देते हैं तो equation 1 हो जाएगी तो from equation 1 x dash will be यह हो जाएगा now x minus vt और k की value जब पूट करेंगे तो यह value हो जाएगी 1 minus v square upon c square के form और यही हमारा required result है जो की हमें चाहिए था जिसका हमारा जो object था starting हो यही question है finally जो निकल के आ चुकी है equation 8 अब 1 upon k square की value कितनी है 1 minus v square upon c square यह ध्यान रखिएगा इन value को हम कहां पर put कर रहे हैं अब further t dash के लिए तो from equation number 3 तो यह क्या जाएगा t dash equal to kt है इसमें से देखिए हम एक step और थोड़ा चोटा करने के लिए कर सकते हैं k को common भी लिया सकते हैं तो common ले लेता हूं ताकि और आसाम हो जाएगे k equal to जाएगा t minus x upon v और bracket में है 1 minus 1 upon k square अगर आप common नहीं भी लेंगे तो इसको solve किया सकता है और थोड़ा step लेंदी हो जाएगा तो easy करने के मैंने common ले लिया है पहले भी ले सकते हैं इसको common तो आप value put करते हैं तो t dash बराबर यह तो नीचे आ जाएगी वाई क्योंकि one upon में है तो यह बचेगा t minus x upon v और यहां पर बहुत जादा ध्यान देने की जुर्णत है क्योंकि यहां सबसे जादा mistake में देखता हूं कि student exam में कर देते हैं one minus को लिखना भूल जाते हैं यह बहुत ध्यान से याद रखेगा one minus को लिखना भूल जाते हैं क्योंकि ऐसा लगता है आपको कि one minus one upon k की value पूरी की पूरी one minus v square upon c square जबकि यह one upon k square की value अभी हमने निकाली थी यह थी one minus v square upon c square जब माइनस की value है ब्रेकिट खुले गाइस था तो यह बन जाएगी प्लस हुए और इसके अपॉन पूरे के मालिक देता हूं इस तरिके से यह value हो जाएगी t sorry k की value है तो one minus v square upon c square तो कट कर देते हैं कि one से one cancel हो रहा है फर्दर थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूं इसको अलग लेता हूं इक question को तो equation 8 जो हमारे पास यह है लेख देते हैं x dash equal to x minus vt upon root one minus v square upon c square यह question 8 हमारे पास आ चुकी है अब हम निकाल रहे एक question t dash को detail में क्या यह value बन रही है तो जो values cut हुए है यह निचे उनको थोड़ा सा simplify करके मैं लिक देता हूं तो यह होगा ती dash equal to t minus x upon v अब ध्यान दीचे इदर v square है इदर c square है तो v square upon c square है तो v से v cancel हो जाएगा तो मैं इसको यहीं लिख देता हूं x v upon c square upon में जाएगी value under root की 1 minus v square upon c square तो finally हमें एक value और में नहीं जो और इसको नाम देते है question number nine तो इस तरीके से हमने देख लिया कि हमें जो चार equation required थी और यहीं चार equation हमारी transformation equation से इनको एक साथ लिख देते हैं तो वाइल और जैट के लिए हमें लिखना पड़ेगा and as there is no motion ये लैन रिखना ना भूला है because most of this point इसी चीज़ को भूल जाते हैं जाम में रिखना there is no motion along y and z axis hence y dash will be equal to y and z dash उस तरीके से लिखने तो j dash equal to j तो equation 10 equation 11 तो अब हमारे पास 8 9 10 11 युज़े चार equations आई हैं तो दीज 8 9 10 11 equations आर कि लॉरेंच कि ट्रास्फोर्मेशन तो जब भी आंसर को एक्जाम में लिखेंगे आप तो हमेशा या रखेगा इसको एक साथ फाइनली लिख दें ताकि एक्जामर को कंफिजन ना हो यहां तेक भी छोड़ देंगे तो भी नंबर मिलेंगे बट ज्यादा बैटर रहेगा कि आप इन चार पूरे चार्स को लिख देंगे तो पूरी चार लिखने होंगी और से यहीं चार इक्वेशिन ठेलाती हैं लॉरेंज की इसको लिखते हैं, तो हम अपने ही next वीडियो में इसको discuss कर लेते हैं, इस वीडियो को ज़्यादा लेंदी ना करते हैं, यह तक रख लेते हैं, और जो last make quiz आप से पूशी जाने वाली है, जो puzzle आप से पूशने वाला हम उसको ध्यान दीजे, देखे और अपने IQ को बढ़ाई अपनी memory को sharp करिए और इसे तरीके से technical fix को प्यार देते रहिए, तो अभी तक के लिए इतना ही रखता हूं, thank you